हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। आज हम इस वीडियो में साइनोनिम से रिलेटेड टॉप टेन क्वेश्चन को देखेंगे जो कि एयरफोर्स एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और यह जो सेट है हमारा सेट टू है, इससे पहले मैंने सेट वन करवा चुका हूं। अगर वह वीडियो आपने नहीं देखा है तो आप हमारे प्ले लिस्ट में जाकर आसानी से देख सकते हैं। तो चलते हैं इसके क्वेश्चन के ऊपर। तो सबसे पहले मैं बता दूँ कि साइनोनिम का जो अर्थ होता है वह होता है समानार्थक शब्द, मतलब एक दूसरे से मिलता हुआ अर्थ। तो चलते हैं इसे क्वेश्चन के ऊपर। फर्स्ट क्वेश्चन आपको बोल रहा है कि ये स्कोल्ड का जो है आपको साइनोनिम बताना है। तो ये स्कोल्ड का मतलब जो होता है वह होता है डांटना। तो इसका जो साइनोनिम होगा वह होगा चिड। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन थर्ड जो है सही है। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पूछ रहा है कि साइनोनिम ऑफ the deliberate. तो डिलिबरेट का जो अर्थ होता है वह होता है जिद्दी। तो इसका जो साइनोनिम होगा वह होगा विलफुल। विलफुल का मतलब जो होता है वो भी होता है जिद्दी। तो साइनोनिम ऑफ डिलिबरेट का जो अर्थ होता है वो होता है जिद्दी, और इसका जो साइनोनिम होगा वो होगा विलफुल। विलफुल का भी अर्थ होता है जिद्दी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या दिया हुआ है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछ रहा है कि synonym of the given word आपको नीचे दिया हुआ है बी फुल। तो बी फुल का जो अर्थ होता है वह होता है उल्लू बनाना, उल्लू बनाना। तो इसका जो साइनोनिम होगा वह होगा चीट। इसका भी मतलब होता है उल्लू बनाना। तो नाइन का जो आंसर होगा वो ऑप्शन थर्ड होगा। नेक्स्ट है इम्पोर्टेंट। इम्पोर्टेंट का जो अर्थ होता है वह होता है कमजोर। तो इसका जो साइनोनिम होगा वह होगा आपको डिसेबल। डिसेबल का भी मतलब जो होता है वो होता है कमजोर। तो आप फिर से आप इसे पढ़ ले। बी फुल का जो मतलब होता है वो होता है उल्लू बनाना, और इसका जो साइनोनिम होगा वो होगा चीट। और नेक्स्ट है आपको इम्पोर्टेंट। इम्पोर्टेंट का जो अर्थ होता है वो होता है कमजोर, और डिसेबल का भी मतलब जो होता है कमजोर ही होता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन दो है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है वो देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको पूछ रहा है साइनोनिम ऑफ फ्यूड। तो फ्यूड का जो अर्थ होता है वह होता है झगड़ा करना या झगड़ा। तो इसका जो साइनोनिम होगा वह होगा इनमिटी। इनमिटी का भी जो अर्थ होता है वह होता है झगड़ा करना या झगड़ा। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट क्या है हमारा साइनोनिम। नेक्स्ट हमको पूछ रहा है कि साइनोनिम ऑफ the acquire. तो एक्वायर का जो अर्थ होता है वह होता है, एक्वायर का जो अर्थ होता है वह होता है प्राप्त करना। एक्वायर का जो अर्थ होता है वह होता है प्राप्त करना। तो इसका जो साइनोनिम होगा वह होगा ऑब्टेन। ऑब्टेन का भी अर्थ जो होता है वो प्राप्त करना ही होता है। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन थर्ड जो है सही है। नेक्स्ट देखेंगे तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है आपको फिर से पूछ रहा है कि इम्पेयर का जो है आपको साइनोनिम बताना है। तो इम्पेयर का जो अर्थ होता है वह होता है कम करना या दुर्बल, मतलब कम करना या दुर्बल। तो इसका जो साइनोनिम होगा वह होगा वीकेन। वीकेन का भी जो अर्थ होता है वह होता है कम करना या दुर्बल। नेक्स्ट है टेन नंबर, आपको बताना है कि इसका साइनोनिम क्या होगा। इफिगी। इफिगी का जो अर्थ होता है वह होता है पुतला, पुतला। तो इसका जो साइनोनिम होगा वह होगा आपको रिपिल्का, रिपिल्का। रिपिल्का भी जो अर्थ होता है वो भी होता है पुतला। तो आप फिर से इसको रिकैप कर ले। इम्पेयर का जो अर्थ होता है वह होता है कम या दुर्बल, तो इसका जो साइनोनिम होगा वह होगा वीकेन। नेक्स्ट है आपको इफिगी। इफिगी का जो अर्थ होता है वह होता है पुतला, तो इसका जो साइनोनिम होगा वह होगा रिपिल्का। रिपिल्का का भी जो अर्थ होता है वह पुतला ही होता है। तो नेक्स्ट देखेंगे, तो नेक्स्ट हमारा साइनोनिम पूछ रहा है क्या, नेक्स्ट हमको पूछ रहा है कार्नेज का जो है आपको साइनोनिम पूछ रहा है। थर्टी नंबर जो देख रहे हैं आपको कार्नेज का साइनोनिम पूछ रहा है। तो कार्नेज का जो होता है अर्थ वह होता है हत्याकांड, हत्याकांड। तो इसका जो साइनोनिम होगा वह होगा ब्लड शेड। ब्लड शेड का भी अर्थ होता है हत्याकांड या खूनी खेल। तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन दो होगा। नेक्स्ट है रियून। रियून का आपको पूछ रहा है साइनोनिम। तो रियून का जो अर्थ होता है, इसका अर्थ जो होता है वह होता है विनाश। तो इसका जो साइनोनिम होगा वह होगा डिमोलिस्ट। डिमोलिस्ट का भी जो अर्थ होता है वह होता है विनाश करना। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन दो है, सॉरी ऑप्शन फर्स्ट है। नेक्स्ट देखेंगे, तो नेक्स्ट हमारा पूछ रहा है साइनोनिम ऑफ म्यूरोन। तो साइनोनिम ऑफ म्यू म्यूरोन, तो म्यूरोन का जो अर्थ होता है वह होता है शोक मनाना या दुखी, शोक मनाना या दुखी। तो इसका जो साइनोनिम होगा वह होगा ग्रीव। इसका भी जो अर्थ होता है वह होता है शोक मनाना। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन दो है। नेक्स्ट देखेंगे, तो नेक्स्ट हमारा क्या क्वेश्चन है, नेक्स्ट हमारा पूछ रहा है साइनोनिम ऑफ एडेज। तो एडेज का जो अर्थ होता है वह होता है कहावत या लोकोकृत्या। तो इसका जो साइनोनिम होगा वह होगा डिस्कटम, डिक्टम। डिक्टम का जो अर्थ होता है वो भी होता है कहावत या लोकोकृत्या। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन दो है। तो यह जो था टॉप टेन क्वेश्चन था साइनोनिम से। तो आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो आप हमारे चैनल को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। Thank you for watching this video. Please like, share and subscribe my channel. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.